नमस्कार, IDTV indradhanush में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंजलि। आज मैं लेकर आई हूं झारखंड के भूले बिसरे नेता की तीसरी कड़ी। इसमें हम आपको बताएंगे कि आजसू के एक और तेज तर्रार नेता Surya Singh Besra के बारे में। Surya Singh Besra जिसे झारखंड का फायर ब्रांड कहा जाता था, Surya Singh Besra जिसके एक इशारे पर झारखंड में पहिए थम जाते थे, वे आजसू के संस्थापकों में एक हैं। इतना ही नहीं, रामदयाल मुंडा के साथ मिलकर उन्होंने झारखंड पीपुल्स पार्टी का भी गठन किया। अलग राज्य आंदोलन में सत्ता को चुनौती देकर झारखंड से दिल्ली तक आवाज बुलंद करने वाले Surya Singh Besra आज कहाँ हैं? इधर हाल के दिनों में चिटपुट खबरें आ रही है कि आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए झारखंड में एक थर्ड फ्रंट की स्थापना हो रही है और झारखंड पीपल्स पार्टी इसमें अग्रणी भूमिका में है, यानी Surya Singh Besra. जी हां, झारखंड के फायर ब्रांड कहे जाने वाले Surya Singh Besra फिर से एक्टिव दिख रहे हैं। झापीपा समेत 10 पार्टियों ने मिलकर जनमत नामक थर्ड फ्रंट का गठन किया है और इसके 10 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा भी कर दी गई है, जिसमें Surya Singh Besra भी एक है। Surya Singh Besra झारखंड के प्रमुख आंदोलनकारियों में एक हैं। इस आंदोलन के दौरान 1990 में वे घाटशिला से विधायक चुने गए। हालांकि 2 साल बाद ही झारखंड अलग राज्य के लिए उन्होंने अपनी विधायकी कुर्बान कर दी। ये तब की बात है जब उन्नीस सौ बानवे में एकीकृत बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव ने कहा कि मेरी लाश पर झारखंड बनेगा। 1986 में संथाली भाषा में पीजी की पढ़ाई पूरी करने के बाद ही वे झारखंड अलग राज्य आंदोलन में शामिल हो गए थे। Binod Bhagat, सुदर्शन भगत और चिंतामणि महतो के साथ मिलकर उन्होंने 1986 में be all Jharkhand student union यानी आजसू की स्थापना की। इसके बाद उन्होंने जो आंदोलन किया उसने आजसू के तेवर को एक धार दे दिया। उनके द्वारा बुलाए गए 72 घंटों के झारखंड बंद का ही असर था कि ये आंदोलन पूरे देश में चर्चा का विषय बना। केंद्र सरकार ने इस पर गंभीरता दिखाई। आंदोलन के दौरान ही 1991 में झारखंड पीपल्स पार्टी का गठन हुआ और बेसरा इसके संस्थापक सचिव बने। आज जिस अलग झारखंड राज्य में हम रह रहे हैं उसके निर्माण में आजसू की भी प्रमुख भूमिका रही है। यह आश्चर्य की बात है कि जिन लड़ाकों ने अलग राज्य की लड़ाई में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया वे वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य में नहीं दिखाई देते। आजसू भी अब आजसू पार्टी बन गई है। सुदेश महतो इसके प्रमुख हैं। देवशरण भगत को छोड़ अन्य किसी पुराने नेता का चेहरा अब नहीं दिखता। दरअसल Surya Singh Besra झारखंड निर्माण के कुछ वर्षों बाद से ही सक्रिय राजनीति से दूर हो गए थे। हालांकि यदा कदा जमशेदपुर के अखबारों में उनके कुछ बयान जरूर छपते रहे, लेकिन उनकी राजनीतिक सक्रियता कभी नहीं दिखी।
फिर आया कोरोना काल, जिसने सूर्य सिंह बेसरा की जिंदगी ही बदल कर रख दी। जिस महामारी से पूरी दुनिया जूझ रही थी, बेसरा भी उसकी चपेट में आ गए। बड़ी मुश्किल से उनकी जान बची। फिर उनकी जिंदगी में बदलाव आया और उन्होंने अपनी जिंदगी का रुख अध्यात्म की ओर कर लिया। फिर पढ़ाई लिखाई में भी रम गए। इतना ही नहीं, उन्होंने अपना नाम तक बदल लिया। उन्होंने अपना नाम सूर्यावतार देवदूत रख लिया था। उन्होंने ये निर्णय कोरोना संक्रमित होने के बाद मिले पुनर्जीवन की वजह से लिया था। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि वे आध्यात्मिक जीवन की शुरुआत कर रहे हैं। वे बरसों से भगवान की खोज में थे, लेकिन वे अब जाकर मिले। भगवान सर्वत्र हैं। आज उन्हीं की कृपा से मुझे पुनर्जीवन मिला है। मुझे अब विश्वास हो चुका है कि भगवान प्रकृति में है, वह सर्वत्र है, सबका मालिक एक है। वे संकल्पित हैं कि वह भगवान के मैसेंजर बनकर मानव को मानवता का पाठ पढ़ाएंगे। इसके साथ ही साथ प्रकृति प्रेमी बनकर वह जंगलों को बचाएंगे, प्राणियों की रक्षा करेंगे। सूर्य सिंह बेसरा ने विश्व कवि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गीतांजलि तथा डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित मधुशाला का संथाली में अनुवाद किया। बेसरा ने 2017 में घाटशिला स्थित दामपाड़ा में संताल विश्वविद्यालय की स्थापना भी की है। 2017 में भारत सरकार द्वारा अंगीकृत साहित्य अकादमी नई दिल्ली की ओर से मधुशाला के संथाली अनुवाद के लिए उन्हें अनुवादक पुरस्कार मिला। सूर्य सिंह बेसरा को झारखंड रत्न, झारखंड आंदोलनकारी सेनानी, उत्कृष्ट विधायक, भारत सेवा रत्न, साहित्य शिखर सम्मान ऐसे अनेक उपाधि मिल चुके हैं। सूर्य सिंह बेसरा की शुरू से ही शिक्षा के प्रचार प्रसार में काफी रुचि रही। उनकी पत्नी कुंती बेसरा टीएमएच में कार्यरत हैं और उनके दो पुत्री और एक पुत्र है। बेसरा ने जमशेदपुर के भालूबासा हाई स्कूल से 1976 में मैट्रिक पास की। इसके बाद ही उन्होंने पैतृक गांव झामडा घुटू में एक प्राथमिक स्कूल की स्थापना कर डाली थी। उन्नीस सौ तिरासी में घाटशिला कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की। तब मुसाबनी में सिद्धो कान्हू जनजातीय महाविद्यालय की स्थापना की। उन्नीस सौ छियासी में रांची विश्वविद्यालय से संथाली में पीजी किया। लंबे समय तक आंदोलन से जुड़े रहने के बावजूद वे पढ़ाई से विमुख नहीं हुए। आज 1980 से 90 के दशक का मशहूर फायर ब्रांड नेता एक बार फिर करवटें ले रहा है। अध्यात्म की राह पकड़ चुके सूर्य सिंह बेसरा के नेतृत्व क्षमता का ही यह कमाल है कि 10 राजनीतिक दल एक मंच पर आ चुके हैं और झारखंड में थर्ड फ्रंट की स्थापना हो चुकी है। उनके साथ है शैलेंद्र महतो और कृष्णा मार्डी जैसे पुराने दिग्गज नेता। झारखंड नवनिर्मित महासभा थर्ड अलायंस यानी जनमत के बैनर तले एनडीए और इंडी गठबंधन को चुनौती देने को तैयार है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और भी ऐसे नेता के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और जुड़े रहें IDTV indradhanush के साथ। धन्यवाद।